प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एल कब साइलेंट होता है। देखिए, एल के बाद, एल के बाद के, एल के बाद के, एम, डी, एफ। देखिए, एल के बाद के, एम, डी, एफ, इनमें से कोई भी शब्द आए वहाँ पर एल साइलेंट होगा। उदाहरण के लिए आपको बताते हैं, देखिए फिर से देखिए, एल के बाद डी, एफ, एम, के होगा तो एल साइलेंट होगा। जैसे उदाहरण के लिए शुड, देखिए यहाँ पर एल के बाद डी है इसलिए यहाँ पर एल साइलेंट है, इसलिए हम इसे पढ़ेंगे शुड। देखिए यहाँ पे लिखा है टॉक, एल के बाद के है, देखिए के के लिखा है तो यहाँ पर एल साइलेंट है इसलिए हम इसे पढ़ते हैं टॉक। अब देखिए यहाँ भी एल के बाद एम है तो यहाँ पर एल साइलेंट है तो हम इसे पढ़ेंगे पाम। आपको यह वीडियो समझ आ गई होंगी। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.